सब्सक्राइब केजिए इन्फराटेक यूट्यूब शेनल को और इस बेल आइकन को दबाईए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब शेनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को लेट्स गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं हुआवे के न्यू स्मार्टपॉन लांच के बारे में हुआवे ने अपना चाइनीज मार्केट में लेटेस्ट स्मार्टपॉन लांच कर दिया है उसे स्मार्टफॉन का नाम है Huawei My Mang 8 इस स्मार्टफॉन की कुछ एहम स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें 3 रियर कैमरे और 6 GB RAM दी गई है यह स्मार्टफॉन बाटर ड्रॉप नौच, ट्रिपल रियर कैमरा सेटप और रियर फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आता है इस स्पेसिफिकेशन और डिजाइन की बात करें तो Huawei My Mang 8 हाल ही में लाँच किये गई Huawei P Smart Plus 2019 जैसा ही लगता है सबसे में डिफ्रेंस इसका RAM और स्टोरेज है Huawei My Mang 8 में 6 GB RAM के साथ 128 GB स्टोरेज दे गई है वहीं Huawei P Smart Plus 2019 में 3 GB RAM और 64 GB स्टोरेज दे गई है अब बात करते हैं Huawei My Mang 8 स्मार्टफॉन के प्राइस की और अबेविलिटी की चैनीज मार्केट में Huawei My Mang 8 की प्राइस 1899 चीनी युवान यानि करीब 19,000 इंडियन रुपीज रखी गई है और इस प्राइस में आपको 6 GB RAM और 128 GB स्टोरेज वाला वेरेंट मिलेगा इस फॉन को Midnight Black, Sapphire Blue कलर में लिस्ट किया गया है फिलाल इस हैंड़ सेट को इंडिया में लॉंच किये जाने के बारे में कोई इंफॉमिशन नहीं आई है अब बात करते हैं Huawei My Mang 8 स्पेसिफिकेशन की तो Dual SIM Huawei My Mang 8 स्पेसिफिकेशन एंड्रोइड Pi बेस्ट EMUI 9.0 पर रन करता है इसमें 6.21 इंच की Full HD Plus डिस्पले दे गई है जिसका रिजॉलिशन 1080p इंटू 2340p दिया गया है इसका एस्पेक्ट रिशियो डिस्पले का 19.5s to 9 है फॉन में Kirin 710 प्रोसेसर दिया गया है इसके साथ इसमें 6GB RAM दी गई है और 128GB स्टोरेज दी गई है जिसे microSD कार्ड के जरिए 512GB तक expand किया जा सकता है Huawei My Mang 8 स्पाइड में 3 rear camera दिये गई है बैक साइड में 24MP का primary camera, 2MP का depth sensor और 16MP का ultra wide angle lens दिया गया है फ्रेंट पैनल पर notch में 8MP का sensor दिया गया है ये camera artificial intelligence AI based है Huawei के latest smartphone में fingerprint rear पर दिया गया है और इस phone का weight 160 gram है connectivity features की बात करें तो इसमें micro USB port, Wi-Fi, Bluetooth 4.2, GPS 3.5 mm audio jack जैसे features सामिल है तो ये smartphone फिलाल चाइना में launch हुआ है इंडिया में launch की जाने के बारे में अभी कोई information नहीं आई है इंडिया में launch हो जाएगा तो हम आपको बता देंगे जब तक हमारे चैनल को आप subscribe कर लेजिए फिलाल इस वीडियो में तना ही उम्मीद कर दें आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future में आप इस रिटाइब की और tech वीडियो दिखना चाहते है तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कीजिए और जोड़े रहे हमारे चैनल के साथ और अगर आप कोई सुझाव session देना चाहते हैं कुछ पूछना चाहते हैं तो comment box में comment करना बिल्कुल ना भूलें और साथ के साथ चैनल को subscribe करना भी बिल्कुल ना भूलें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल subscribe नहीं किया है तो आप इसको जरूर subscribe कर लिजिए और अगर आपने subscribe पहले से ही कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्याबाद और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर इस वीडियो को like कीजिए comment कीजिए share कीजिए और जो भी आप future में देखना चाहती है वो comment करके बता सकते हैं इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्याबाद